इसको देखते हैं कौन सा डायोड है। अच्छा देखिए, जल्दी बताइए कौन सा डायोड है, मैंने बताया था आपको, जल्दी बताइए। मैं फिर से दस की काउंटिंग करता हूँ और नीचे आपको समय देता हूँ, मुझे कमेंट करके बताइए, क्योंकि यही तो सीखने का है। जब आप youtube से सीखना चाहते हैं तो घर बैठे कि क्यों नहीं है ऐसे ही सीख लें। चलिए डी मतलब यहाँ पे भी देखिए, जल्दी से मुझे बताइए, फिर से मैं आपको चार सेकंड दे रहा हूँ, कमेंट कीजिए ये क्या है। जो भी वीडियो देख रहा है जल्दी बताइए ये क्या है। मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, देखिए यही है। मेरा पढ़ाने का तरीका बहुत अलग है दोस्तों। मैं वो दोस्तों यहाँ पे क्रॉस है, क्रॉस समझते हैं आप क्या होता है? देखिए क्रॉस मतलब इसका मतलब ये है कि ये आपके आ, हो सकता है दोस्तों, ये एक नॉर्मल डायोड हो सकता है, ये जेनर डायोड हो सकता है, ये टीवीएस हो सकता है। टीवीएस में भी कई प्रकार होते हैं, यूनिडायरेक्शनल, Bidirectional. सो ये हमें इसको देखना पड़ेगा कि ये किस टाइप का डायोड है और ये यहाँ पर क्या काम कर रहा है। सो अब ना ये भी ये क्या है, सो आपको मैं बताऊंगा। अब देखो यहाँ पर भी ये डायोड लगा है, पर क्या ये डायोड कौन सा डायोड है, या ये डायोड है, ये ट्रांजिस्टर है, मॉसफेट है, क्या है? तो ये सारी चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ नेक्स्ट क्लास में। तो ये जुड़े रहे ना मेरी क्लास में। और अगर आपको टॉप लेवल का पढ़ना है, अगर आपको टॉप लेवल का पढ़ना है और अगर आपको इंतज़ार नहीं है।
सिर्फ अपनी जिद के। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
सो हाय my YouTube family, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आ गया हूँ सर्किट डायग्राम में। आइए चलते हैं और सर्किट डायग्राम में समझते हैं डायोड। दोस्तों मैंने उठाया Redmi 8A का सेट और इसके बाद मैं और भी सेट सर्किट उठाऊंगा मैं अगले किसी वीडियो में। अभी फ़िलहाल इस वीडियो को बड़ा नहीं करूंगा और Redmi 8A के सर्किट में मैं देखूंगा जितने भी डायोड लगे हैं, हम सारे डायोड को टच करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि उनका फंक्शन क्या है, उनकी वर्किंग क्या है। और उसके बाद मैं किसी नेक्स्ट वीडियो में इसकी टेस्टिंग जरूर बताऊंगा और आइडेंटिफिकेशन बताऊंगा और पीसीबी में। अभी हम बात करते हैं Schematic के थ्रू हम डायोड को पहचानना और ये पता कर लेना कि उसका फंक्शन क्या है, वर्किंग क्या है और बेसिकली ये ख़राब होगा तो क्यों होगा और क्या, ये सारी चीज़ें ये थ्योरिकल आइए इस वीडियो में समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, पेड कंटेंट। सो जल्दी उठा लो, देख लो, लाइक कर लो, सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। सो चलिए दोस्तों आप नोटिस कीजिए, मैंने एक साइड यहाँ पर डायग्राम खोल कर रखा हुआ है और एक साइड यहाँ पर मैंने खोल कर रखा हुआ है इसका Schematic, ठीक है। सो मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। हमेशा जब भी, भी आप Schematic खोलें सो वो बहुत छोटा और एकदम ऐसा दिखता है कि जो हम देख नहीं सकते, तो इसलिए इसको हम जूम कर लेते हैं क्योंकि इसके वर्ड बहुत छोटे स्मॉल दिखते हैं। तो इसके जितने भी कैरेक्टर है उसको देखने के लिए आपको इसको थोड़ा जूम करना पड़ेगा, राइट। तो आइए सबसे पहले हम इसमें देखेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें कहाँ देखें, सो हम इसके बैटरी रटर के पास देखेंगे क्योंकि ऑलमोस्ट जो डायोड होते हैं वो हमारे बैटरी के पास में होते हैं। और डायोड दोस्तों हर जगह होते हैं, बस नेटवर्क सेक्शन को छोड़ के डायोड आपको कहीं देखने नहीं मिलेंगे। आप ही बोले फ्रिक्वेंसी सेक्शन में ऐसा नहीं है कि नहीं देखने को मिलेंगे, वहाँ भी होंगे, बट वोल्टेज के सिनारियो में, जैसे पीएफओ के पास होंगे, जो वोल्टेज जा रहे हैं, चार वोल्टेज जा रहे हैं, वो उनके लिए होंगे। बाकी फ्रिक्वेंसी की रेंज के लिए डायोड नहीं लगा होता है, इसलिए नेटवर्क सेक्शन में H D R, W T R या फिर किसी भी और जो हमारे ट्रांससीवर होते हैं उस पर भी आपको डायोड देखने को नहीं मिलेगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर मेरा बैटरी कनेक्टर है। इस कनेक्टर के पास ये जो सिंबल है, यहाँ पर इसको डिनोट किया गया है डी से। डी मतलब इसका सिंबल होता है, आ, मतलब इसको हम शो कर सकते हैं। अब ये डी क्या है? अब ये डी कुछ भी हो सकता है दोस्तों। ये एक नॉर्मल डायोड हो सकता है, ये जेनर डायोड हो सकता है, ये टीवीएस हो सकता है। टीवीएस में भी कई प्रकार होते हैं, यूनी डायरेक्शनल, Bidirectional. सो ये हमें इसको देखना पड़ेगा कि ये किस टाइप का डायोड है और ये यहाँ पर क्या काम कर रहा है। सो अब हम बात करते हैं, हम जैसे ही इस डायोड को यहाँ पर क्लिक करेंगे, नोटिस कीजिए तो ये डायोड यहाँ पर आपको दिख गया है। अब दोस्तों ये जो डायोड है ये बहुत ये बहुत ज़्यादा सस्पेंस वाला डायोड है, क्योंकि बेसिकली ये डायोड जो होते हैं ये जेनर डायोड भी के जैसे भी दिखते हैं और ये TVS diode के जैसे भी दिखते हैं। बट क्योंकि कंपनी ने यहाँ पर आपको दिखाया ये TVS diode है और ये एक यूनिडायरेक्शनल डायोड है, मतलब एक और, ये एक और वर्क करता है, ये ग्राउंड के साथ लगा होता है। और ये आपके इसको टीवीएस क्यों कहते हैं, क्योंकि टीवीएस का फुल फॉर्म होता है। सो दोस्तों टीवीएस का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है transient voltage suppression. So transient का मतलब होता है स्पाइक, मतलब एक अतिरिक्त करंट, जो अतिरिक्त करंट की जो होती है, जैसे फॉर एग्जांपल ये करंट चल रहा है मान लीजिए, क्योंकि हमारे में तो डीसी करंट चलता है ना, डीसी बिल्कुल प्लेन होता है, बट अगर उसके अंदर एक स्पाइक आया, स्पाइक मतलब अतिरिक्त करंट, ठीक है, तो वो स्पाइक को वो ग्राउंड करने का काम करता है। और ये यूनिडायरेक्शनल इसलिए कहते हैं क्योंकि एक और काम करता है। सो, आप देखिए, आप इसको जो टेस्टिंग है और जो इसकी आइडेंटिफिकेशन में बताऊंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में, मैंने कहा आपसे। सो, आ, ये बेसिकली हमारे ग्राउंड के साथ लगा होता है, तो ये बेसिकली हमारा ओसीपी मतलब ओवर करंट प्रोटेक्शन के लिए लगा होता है। तो इसका काम ओवर करंट प्रोटेक्शन है और ये वोल्टेज और ये करंट को प्रोटेक्ट करने के लिए है, जो भी करंट आप यहाँ से बैटरी के थ्रू दे रहे हैं। अब उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे हम डायोड देखेंगे, जहाँ जहाँ हम देखें, जहाँ जहाँ डायोड होगा मैं सारे डायोड बताऊंगा आपको। देखिए एक डी आपको यहाँ और दिखाई दे रहा है और एक डी, और सिर्फ डी ही नहीं, डी के अलावा भी बहुत सारे ऐसे सिंबल हैं जैसे एफ वी वी, जिसको डायोड से डिनोट किया जाता है। दोस्तों डायोड के ना बहुत सारे सिंबल होते हैं। आप जब आओगे ना इंस्टीट्यूट, जब आप आओगे ना तो मैं आपको ना कोई Schematic नहीं छोड़ूंगा, कोई पीसीबी नहीं छोड़ूंगा कि मैं आपको, आपको समझ में ना आए, ठीक है। इसलिए तो हमारे पढ़े हुए स्टूडेंट टीचर बन जाते हैं।
अगर मैं बात करूं यहाँ पर, अगर हम डी की बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पर ये जो डी है, आप नोटिस करो यहाँ पर इसका जो सिंबल है, आप ना इसकी फ़ोटो खींचते रहो क्योंकि फ़ोटो से आपको पता चलता रहेगा आगे इन फ्यूचर, और आप अपना लेक्चर बनाते रहो, नोट करते रहो। दोस्तों यहाँ पे आप देखिए कि दो आपको डायोड दिखाई दे रहे हैं। बेसिकली TVS diode दोस्तों जो यूनिडायरेक्शनल होता है वो जेनर डायोड की जैसे भी दिखाई देता है, बट जेनर डायोड का काम क्या होता है, वो फिक्स वोल्टेज को पास करता है, पर यूनि जो टीवीएस होता है वो अतिरिक्त करंट को बाहर करता है। पर अगर मैं बात करूं ये जो डायोड है जिसमें आपको दो तीर के निशान ऊपर भी जा रहा है नीचे भी जा रहा है, सो ये एक Bidirectional bidirectional TVS diode है। और ये इसको हम ESD इलेक्ट्रिक स्टेटिस डिस्चार्ज, मतलब अतिरिक्त करंट को डिस्चार्ज करने के लिए ये बनाया है, जैसा कि मैंने बताया, और ये भी ग्राउंड दिया गया है। सो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट डायोड है और ये भी हमारे प्रोटेक्शन सर्किट के लिए लगाया गया है। और ये वाले डायोड की अगर हम बात करें दोस्तों, यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पे भी है Bidirectional डायोड है। Bidirectional का मतलब ये होता है ये दोनों तरफ से ही काम करता है, और यूनिडायरेक्शनल है वो एक तरफ से काम करता है, ठीक है। और इसके अलावा अगर मैं डायोड की बात करूं, देखिए डायोड ये भी दिखाई दे रहा है, और दोस्तों यहाँ पे क्रॉस है। क्रॉस समझते हैं आप क्या होता है? देखिए क्रॉस मतलब इसका मतलब ये है कि ये आपके पीसीबी में नहीं है, तो यहाँ पर एनसी बताया गया है और एक ईएसडी प्रोटेक्शन है, मतलब एक जेनर डायोड होगा, ठीक है। और अगर मैं और बात करूं यहाँ पर, क्योंकि ये जो मेरा वीडियो है ये डायोड को, अब दोस्तों ये भी एक डायोड है, एलईडी, एलईडी भी एक डायोड के फॉर्म में होता है, तो आप नोटिस करो उसमें तीर का निशान होता है, इसको ज़रूर आप कॉपी कर लेना। सो आप देखिए यहाँ पर, सो ये एलईडी डायोड है, ये भी आपका एक डायोड है, लाइट एमिटिंग डायोड, ठीक है। अब आप नोटिस कीजिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पे भी हमको पावर के बगल में भी एक हमको डायोड मिल रहा है, और ये डायोड हमारे बीपीएच लाइन में लगा होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, और यही सबसे ज़्यादा है जो लीकेज होता है, जिसके वजह से हमारी सेकेंडरी लाइन लीकेज हो जाती है। तो यहाँ पे भी आपको एक टीवीएस यूनिडायरेक्शनल आपको डायोड देखने को मिल रहा है। तो इसका काम मतलब आप समझिए, सी इसका काम सिंपल सा काम है, ये क्या कर रहा है मैंने आप, आपको अब तक बताया होगा, कमेंट पे करके बताना। अभी तो मैं दो सेकंड दे रहा हूँ, मुझे कमेंट करके बताओ, अभी वीडियो पॉज कर लो, कमेंट करके बताओ। चलो ठीक है, <coughs> आई होप कि आपने कमेंट किया होगा, नहीं किया तो अभी करो, क्योंकि यही तो प्रैक्टिस है ना, आप जो पढ़ रहे हो वही सीख रहे हो। अगर आप पिक्चर, आप पिक्चर तो ना देख रहे हो, मैं आप जो पढ़ रहे हो वही सीख रहे हो, इसलिए यही प्रैक्टिस है। अभी TVS diode है, तो सर ये ग्राउंड लगा होता है, ये ओसीपी का वर्क कर रहा है, ये स्पाइक वो करंट को बाहर करने का काम करता है अतिरिक्त, ठीक है दोस्तों। टीवीएस और जेनर डायोड और टीवीएस में यही अंतर होता है। जेनर डायोड थोड़े करंट के लिए काम करता है, ये अतिरिक्त करंट के लिए काम करता है। जैसे कि मैंने बताया जेनर डायोड फिक्स वोल्टेज में भी काम किया जाता है। सो ये TVS diode है, ठीक है।
सो, अगर मैं बात करूं यहाँ पर और देखेंगे, देखो एट डी और मिला है और ये तीन लाख का है। आप नोटिस कीजिए ये डी आपको मिला है, ये तीन लाख का है। ये आपको कोई नहीं बताएगा, मुझे नहीं लगता है कि अब तक किसी इंस्टिट्यूट ने ये आपको इसकी चर्चा भी की होगी। सो आप देखो यहाँ इसके अंदर ये एक E S D I C के जैसे फॉर्म में है। यहाँ पर आप देखिए दो आपको Bidirectional डायोड लगा के दिए हुए हैं, एक आई सी के फॉर्म में है, इसको यू से भी दिखाते हैं और उसको डी से भी दिखाते हैं। ये बेसिकली प्रोटेक्शन दो लेयर को करती है एक साथ। सो आप नोटिस करो यहाँ पर दो लेयर है, एक लेयर ये, एक लेयर ये। और ये दो लेयर की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पर ये आपकी फिंगरप्रिंट की लेयर को आ, सपोर्ट कर रहा है, फिंगरप्रिंट वी डी डी आई ओ जिस पर वन पॉइंट एट वोल्टेज आते हैं और ए वी डी डी जिस पर two point eight voltage active voltage आते हैं। सो उन्हीं की दोनों लेयरों पर एक TVS diode लगा के रखा हुआ है, एक E S D protection I C लगा के रखी हुई है जिसमें दो Bidirectional डायोड है। सो ये आई सी के फॉर्म में है, इसकी टेस्टिंग दोस्तों नहीं होती है, बट देखा जाए तो कर सकते हैं। मैंने बताया ना मैं टेस्टिंग का वीडियो लाऊंगा, इसलिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अब दोस्तों यहाँ पर भी आप देखो कि ये डायोड आपको दिखाई दे रहा है, बड़ा सा डायोड है और डी लिखा हुआ है। तो इस डायोड की अगर हम बात करेंगे तो ये डायोड नॉर्मल डायोड है, ये आपका रेक्टिफिकेशन के लिए यूज़ किया जाता है, AC to conversion into DC. But यहाँ पर एक सिंगल, क्योंकि डायोड का काम है करंट को एक सीधी रेखा में या आगे की ओर फ्लो करना, करंट को वन वे में फ्लो करना, ये आपको रिवर्स वे में काम नहीं करता है, ये सिर्फ एक दिशा में काम करेगा, ये सिर्फ वन वे है, ये टू वे नहीं है। और जो जेनर डायोड होते हैं वो रिवर्स बायस होते हैं, ये बेसिकली फॉरवर्ड बायस है वो, और बाकी रिवर्स बायस होते हैं। सो रिवर्स बायस ताकि अतिरिक्त चीज़ों को बाहर भेज सकें, रिवर्स बायस, ठीक है, एक बाउंसर की जैसे कि जितने लोग आ रहे हैं जिनका टिकट है वो तो जाओ, जिनके पास नहीं है वो वापस जाओ। हाँ चलिए, आप आई होप कि आप इस वीडियो से बहुत अच्छा सा समझ पा रहे होंगे। और हम देखेंगे यहाँ पर कहीं पे भी डायोड, और जहाँ पर भी हमें लगे हम डायोड में देखेंगे। और चलिए चलिए देखिए ये वाला सेक्शन हो गया क्लियर, यहाँ पर जाएंगे और देखिए ये हमारा नेटवर्क सेक्शन है, जैसे कि मैंने बताया नेटवर्क सेक्शन में हमें एलईडी मतलब ये डायोड टाइप के कंपोनेंट नहीं मिलते हैं, फिर भी अगर मिले तो मैं बताता हूँ। देखिए कहीं पे भी आप देखिए डी नहीं लिखा हुआ है, ऐसा नहीं है डी ही डायोड है, क्यू भी लिखा हो सकता है, वी भी लिखा हो सकता है, एफ भी लिखा हो सकता है। सो मैं सारी चीज़ नोटिस कर रहा हूँ, ठीक है। यू यू मतलब वो आईसी के फॉर्म में है, खैर। सो यहाँ पर आप देखिए क्योंकि नेटवर्क सेक्शन है। चलिए अब मैं इसके सी पी यू एम सी के सेक्शन में लेके चलता हूँ आपको। ये देखिए ऊपर भी चलता हूँ, ये भी नेटवर्क सेक्शन है क्योंकि एक वाईफाई एरिया है यहाँ पर, तो यहाँ पर भी आपको डायोड मुश्किल से ही मिलेगा, सब C C C C C C L. देखिए दोस्तों मैं C P U M C के पास आ चुका हूँ। अब अगर C P U M C के पास आऊँ और अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ तो नोटिस कीजिएगा यहाँ पर देखिए डी आपको दिखाई दे रहा है, डी। तो इस डी मतलब यहाँ पे भी देखिए, जल्दी से मुझे बताइए, फिर से मैं आपको चार सेकंड दे रहा हूँ, कमेंट कीजिए ये क्या है, जो भी वीडियो देख रहा है जल्दी बताइए ये क्या है। मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, देखिए यही है मेरा पढ़ाने का तरीका, बहुत अलग है दोस्तों। मैं वो टीचर नहीं हूँ जो गद्दी का, मैं वो टीचर नहीं हूँ जो गद्दी वाली कुर्सी में बैठकर बस यहाँ वहाँ ऐसे हिलकर और आपको पाँच छः घंटा पढ़ा दूँ। मेरा, मेरा जो टीचिंग एक्सपीरियंस है वो वर्ल्ड क्लास और वर्ल्ड लेवल होगा और ये आपको आने के बाद पता चल जाएगा। क्या दोस्तों मुझे जल्दी बताइए, मैंने आपको समय दे दिया, आपने बताया, ये आपने कमेंट करके बताया होगा ये कौन सा डायोड है, जेनर डायोड है या TVS diode है, जल्दी बताइए। तो चलिए ठीक है, तो ये है TVS diode, ठीक है। ये बेसिकली कौन सा डायरेक्शनल है, जल्दी बताओ, Bidirectional है कि यूनी डायरेक्शनल है, जल्दी बताओ। मैंने आपको समय दिया है, ये Bidirectional है कि यूनी डायरेक्शनल है, जल्दी बताओ, Bidirectional है कि यूनी डायरेक्शनल है। चलो ठीक है, आई होप आपने अब तक लिख दिया होगा। ये एक कौन सा यूनी डायरेक्शनल है। सो, आइए और हम बात करते हैं यूनिडायरेक्शनल। जितने भी TVS diode होते हैं दोस्तों, उनकी खास बात ये होती है कि उनका एक तरह ग्राउंड होता है, और ग्राउंड तो होता ही है क्योंकि दोस्तों ग्राउंड रखने का क्या रीज़न है, वो इसकी खास बात क्या है, एक बात बताइए। आप अपने दुकान में जो झाड़ू लगाते हैं तो उसका कचरा कहाँ रखते हैं? कहीं अपने लॉकर में तो रखेंगे नहीं ना, बाहर फेंकेंगे, ऑब्वियस है। चलिए अब देखिए यहाँ पर और भी, यहाँ पर देखिए दो डायोड और मिल गए मुझे यहाँ पर। अब देखिए ये दो छोटे छोटे डायोड है, तो ऑब्वियसली ये भी TVS diode होंगे, क्योंकि हमारे फ़ोनों में जो स्पाइक करंट होता है वो सबसे ज़्यादा दौड़ता है और उसी को प्रोटेक्ट प्रोटेक्शन करने के लिए तीन लगे हैं यहाँ पर, ये डायोड लगे हैं। और यहाँ पर जल्दी बताइए, चलिए एक और मैं फिर से बताता हूँ, मुझे बताओ ये यूनिडायरेक्शनल है कि Bidirectional है, जल्दी बताओ, कमेंट करो, कमेंट करो। चलो नौ आठ सात छः पाँच चार तीन दो एक, कमेंट कर दिया आई होप. दोस्तों ये Bidirectional आपका डायोड है और ये दोनों ओर काम करता है, Bidirectional यूनिडायरेक्शनल। इसमें दो आपके जनरल डायोड यूज़ किए गए हैं बेसिकली, और ये, ये भी बिल्कुल वैसा ही होता है जैसे अब यूनिडायरेक्शनल में आपने नोटिस किया होगा, वहाँ पर हम आ, प्लस की जगह, अगर आप देखिए यूनिडायरेक्शनल में आप डायरेक्शनल में अगर आप प्लस को माइनस नहीं देंगे और प्लस को प्लस दे देंगे तो वो फॉरवर्ड बायस हो जाएगा। हाँ, वो बिल्कुल एक डायोड के जैसा काम करेगा, तो इसलिए उसको प्लस पर माइनस और माइनस पर प्लस दिया जाता है। अच्छा, और अब हम यहाँ पे बात करें, एक डायोड हमें और मिल गया यहाँ पर। चलिए आइए इसकी बात करते हैं, ये डायोड कौन सा है। सो ये Bidirectional डायोड है और ये भी एक ग्राउंड के साथ लगा हुआ है। और दोस्तों आप जितने भी यहाँ पे डायोड देखेंगे वो आपको वही दिखाई देंगे एक ग्राउंड के साथ। अच्छा देखिए यहाँ पे तीन लाख के डायोड और मिल गए, आप नोटिस कीजिएगा, ये देखिए तीन लाख के डायोड हैं। आइए इसको खोलते हैं, उसको देखते हैं कौन सा डायोड है। अच्छा देखिए जल्दी बताइए ये कौन सा डायोड है, मैंने बताया था आपको, जल्दी बताइए। मैं फिर से दस की काउंटिंग करता हूँ और नीचे आपको समय देता हूँ, मुझे कमेंट करके बताइए, क्योंकि यही तो सीखने का है। जब आप youtube से सीखना चाहते हैं तो घर बैठे कि क्यों नहीं ऐसे ही सीख लें। चलिए चलिए बता दूं दोस्तों, ये मैंने आपको बताया था कि दो Bidirectional DIODE को यूज़ करके जब एक साथ लगाया जाता है तो वो दो रेल के लिए लगाया जाता है। दो रेल मतलब दो तरह की ट्रकों के हो, तो बेसिकली ये एक आईसी के फॉर्म में होता है और ये तीन लेग का एक आईसी होता है। इसको ESD प्रोटेक्शन, ये इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज भी कहा जाता है, इसलिए इस पर ज़्यादातर ESD लिखा जाता है। आप देखें यहाँ पर ना पाँच वोल्ट, तो ये भी प्रोटेक्शन के लिए है। तो दोस्तों ये तो रहा डायोड का सफ़र। आप आज ही अभी के अभी अपने जित Redmi 8A का सर्किट खोलो और कोई सर्किट मत खोलना, और पहले जो मैंने खोला उसी को खोल खोल के बार बार याद करो, रटो, जो करना है करो। उसके बाद में फिर दस सर्किट खोलना और तब आप ना तब आप कोई भी सर्किट खोलोगे ना, आप डायोड ईजिली बता दोगे। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं क्या लाने वाला हूँ, मैं तो पहले से बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर मैं मान लीजिए वन प्लस सिक्स ओपन कर रहा हूँ, देखिए दोस्तों आप, तो ये देखिए। सो नेक्स्ट वीडियो में आपको क्या मिलने वाला है, इसके लिए पहले से इंतजार करते रहना और लाइक जरूर कर देना आने वाले वीडियो को पहले से ही, क्योंकि मैं प्रीमियर करता हूँ वीडियो को। तो आपको मैं यहाँ पर ये देखिए वी दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पर, तो मैं आपको इसकी क्लियरिटी करूँगा। ये देखिए, ये जो वी दिखाई दे रहा है ना, ये वी, ये क्या है, सो आपको मैं बताऊंगा। अब देखो यहाँ पर भी ये डायोड लगा है, पर क्या ये डायोड कौन सा डायोड है, या ये डायोड है, ये ट्रांजिस्टर है, मॉसफेट है, क्या है, तो ये सारी चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ नेक्स्ट क्लास में। तो ये जुड़े रहे ना मेरी क्लास में। और अगर आपको टॉप लेवल का पढ़ना है, अगर आपको टॉप लेवल का पढ़ना है और अगर आपको इंतज़ार नहीं है, अगर आपसे मोबाइल वापस जा रहे हैं और अगर आप इस Schematic को नहीं समझ पा रहे हैं, या आप सिर्फ आईसीओ पे काम कर रहे हैं, आप डुअल डेकर तो बहुत अच्छा कर लेते हैं, आप आईसी अच्छी बना लेते हैं, पर आप सर्किट के इन आउट नहीं समझ पा रहे हैं, आप यही सारी चीज़ें नहीं समझ पा रहे हैं, आप मॉडिफिकेशन नहीं समझ पा रहे हैं, आप Schematic पे आप निर्भर हो चुके हैं, या आप Schematic भी पढ़ कर आए हैं और तब भी, भी आप Schematic के आगे काम नहीं कर पा रहे हैं, आपके पास ऐसे फ़ोन आ रहे हैं जिनका Schematic नहीं है और आप फिर उसके बाद काम नहीं कर पा रहे हैं, आप बोर्नियो पे आधारित हैं और आपको खुद पता है कि बोर्नियो आधा अधूरा सोल्यूशन देता है और मार्केट में जितने भी सोल्यूशन हैं सब पेड होते जा रहे हैं। सो आप अपना फ़ोन का आधा पैसा उन पेड सोल्यूशन को देने से अच्छा है एक बार asiatelecom आइए, हमको ज्वाइन कीजिए और हम आपके सारे पेड सोल्यूशन का एक ही बार में आपको सोल्यूशन देंगे। फिर आपको किसी भी तरीके का इस तरह के पेड सोल्यूशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो दोस्तों एक बार मौका जरूर देना asiatelecom को, and thank you very much, and ये वीडियो को एंजॉय करने के लिए थैंक यू।